हेलो दोस्तों स्वागत आपका आज की में जिंग वीडियो के अंदर एक डाउन फोल के बाद बैंक निफ्टी एक डवली पैटरन बनाते हुँ दिख रहा है और यहां पर नीचे भी आरसा ही के तुरू भी डवली पैटरन बनाते हुँ दिख रहा है यहां पर मैं इंट्री हुआ लेलेएवारा हुं जैसे ही मार्केट 40 के ऊपर घया मैंने इंट्रेवह में वहां पर बना ले टेक है टेलीग्रम ग्रूप के अंदर मैंने क्या है कि इसको बता दिया ता यहां पर इंट्री यहां पर में मेरा मेरा फस्ट टारौिट ये रहेगा सेकेंड टार्ग्ट हमारा यह हो सकता है resistance तो उपर वाला है ठीक है तो दो resistance है उपर कोई issue नहीं है पहले वाला क्या करना है हमने पहला वाला target हिट हो गया तो हम क्या करेंगे अपने stop loss को entry point के उपर हम लेखे आएंगे ठीक है चलो देखते है market कैसे performance करता है wait and watch दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो के पहले हमारा एक w pattern बन गया ठीक है target हमारा आराम से पहला वाला हिट वो हो चुका है दोस्तों अभी हम करेंगे SL trail कर लेंगे अपना उपर ठीक है हम फिर क्या है कि second target के लिए यहां पर बैठ सकते market detest करके उपर गयर वो जा सकता है second target हमारा यह रहेगा फिर third target उपर वा हाफ से ज्यादा quantity है वो exit है वो कर सकते हैं जा फिर आप पूरी quantity exit है वो कर सकते है second target यह रहेगा हमारा उपर वाला ठीक है तो देखते हैं अभी market यहां से टपा खाके बापीस भी आ सकता है ठीक है तो हम क्या करेंगे यहां पे जो हमारा पहला target था वहां पे हम exit पूरी की पूरी quantity कर देंगे अगर वहां से टपा खाके market नीचे क्यों रहे वो आता है ठीक है ऐसे ही करके एसल ट्रेल करके हम अच्छा खासा profit बना सकते हैं ठीक है तो देखते हैं market के अंदर क्या चलता है फिर दिन यहां पे हमारा 2.1 ratio क्या अचीव हो हो चुका है देखते हैं अभ वहीं से market के आया के downfall वो दिखा दिया ठीक है तो हमने आपको पहले ही बोले था कि अगर market downfall दिखाता है तो यहां पे हमारा पहला target हो हीट हो चुका है वहां पे हम अपना SLA लगा देंगे फिर दिन वहां से क्या है कि market पूरा down भी आ जाए तो हमारा trade profit में close दोना चाहिए दोस्तो ऐसे price action strategy सिखने के लिए हमारे channel को subscribe करें और then like करके अपना प्यार जुरूर दिखाएं so thank you